सवाल पूचिए सब्सक्राइब करता हूं एक reverse mortgage के बार में कुछ जानकरी चाहता हूं इससे हम एक मेरा अपना घर है तो उस पर मैं reverse mortgage के जरीए कुछ प्रसा बैंक से लेना चाहता हूं तो उसकी उसका क्या तरीका है और क्या उसकी वह बिसिक रिकॉर्मेंट्स रहती है अच्छिए जी तेंद्र जी यह जो रिवर्स मोर्गेज वो एक्जेक्ट्ली आपका जो हूम लोन है उसका रिवर्स है मतलब होम लोन के केस में क्या होता है बैंक आपको एक मुष्ट पैसा दे देती है आपको देती है जैसे बिल्डर को देती है आपके जो जैसे प्रोपर्टी खरीदिये उसको देती है और आप उसका भुगतान EMI के जरीए हर मन्त करते हैं रिवर्स मार्गेज के केस में क्या होता है कि आपकी घर की सेकूरिटी पर बैंक आपको ऑर महीने पैसा देती है परंतु जैसे आपने बताया कि आपकी एज 47 एर है, reverse mortgage की eligibility जो है basic eligibility है उसके लिए जो आपकी उमर है वो कम से कम 60 साल होनी चाहिए, 60 साल आपकी उमर हो तो ही आपको reverse mortgage में ये पैसा मिल सकता और इसमें लंचम नॉर्मली नहीं मिलता है, हर महीने आपको पैसा मिलता है और उसम में भी पचास हजार की limit है, पचास हजार से ज्यादा का आपको reverse mortgage में पैसा नहीं मिलेगा, इसके लगव आप medical emergency विगे रहे हो, तो पैसा ले सकते हैं, परंतु आप business के लिए या कोई trading विगे रहे के लिए उस पैसे का huge नहीं कर सकते, आप जहां तक रहते हैं, तब तक उ जो house की value से loan का interest जो आपको जितना payment दिया है reverse mortgage में, अगर interest cost ज्यादा हो जाती है, तो आपकी जो आपसे पैसा वसूल नहीं होंगे, मतलब जो आपकी equity है या जो आपकी cost है, वो आपके घर की value तक ही सिमेत है, अगर मतलब आपके जो legal year है, वो चाहे की property की value तो ज्यादा है, और loan जो reverse mortgage की जो outstanding amount कम है, तो वो चाहे तो वो इसका payment कर सकते हैं, अगर आपके legal year payment नहीं करते हैं, तो bank उस घर को बेच सकती है, और जो पैसा बचेगा, अगर बचा तो आपके legal year को पैसा मिलेगा, अगर पैसा नहीं बचता है और bank का घाटा हो जाता है, तो वो recovery उसकी वस और लोगों के loan से जुड़ेवे सवालों की उपर आया देने के लिए आपका बहुत बहुत शक्रिया,